दोस्तों, अगर आप 2024 के अंदर एक नई CSC id लेना चाहते हो तो यहाँ पर आपको पूरा लेटेस्ट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ, क्योंकि प्रोसेस में काफ़ी कुछ चेंजेस हुए हैं। अगर आप CSC के बारे में नहीं जानते हो तो एक ऐसी आईडी होती है जिसके जरिए कई सारी गवर्नमेंट सर्विसेज को आप एक्सेस कर पाते हो, कई सारी प्राइवेट सेक्टर की जो सर्विसेज है वो आपको मिल जाते हैं, जो कि लोगों को आप डिलीवर करके बदले में आप अच्छी खासी कमाई कर पाते हो। कैसे आपको अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आप सभी को एक लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप इसी पर आ जाओगे। यहाँ पर आप देखोगे कि इसके पोर्टल के जरिए आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हो और बहुत सारी गवर्नमेंट सर्विसेज, बहुत सारी प्राइवेट सेक्टर की जो सर्विसेज हैं वो CSC पोर्टल, जो डिजिटल सेवा पोर्टल है उस पर जाकर के एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड की टैब पे क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया है तो सबसे पहले तो यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन का पेज आता है। वैसे डॉक्यूमेंट की लिस्ट अब बढ़ा दी गई। पहले अगर आप देखो तो केवल आधार पैन अगर आपके पास होता था तो आप CSC के लिए अप्लाई कर पाते थे, लेकिन अभी क्या है कि आपके पास में वोटर कार्ड होना चाहिए, इसी के साथ में पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड, अप्लीकेंट का फोटो भी चाहिए होगा। इसी के साथ में अगर आपके पास में पासपोर्ट है तो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं है तो आपको यहाँ पर पुलिस वेरिफिकेशन कराना होगा, जो कि आज की डेट में ऑनलाइन प्रोसेस से आप करा सकते हो। हाई स्कूल की जो मार्कशीट है वो आपको लगाना होगा, TC certificate, bank BC certificate भी यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा। अब यहाँ पर लास्ट की जो दो चीज़ें दिखाई गई जैसे कि TC certificate, bank BC certificate, ये लोगों के पास में अवेलेबल नहीं होता है, तो ये आपको कहाँ से मिलेंगे मैं आपको बता देता हूँ कि टीसी जो सर्टिफिकेट है ये खुद CSC की तरफ से एक कोर्स कराया जाता है, जो कि आप यहाँ पर देखोगे बताया भी गया है, टेली सेंटर एंटरप्रेन्योर कोर्स, इसी को टीसी बोलते हैं। और इसका एक सर्टिफिकेट आपको जारी होता है, जो कि आप जारी होने के बाद में अपने सेंटर पर उसको लगा सकते हो। और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने का लिंक दिया गया है, जिस पर जाकर के आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तेरह सौ पचास रुपये की फ़ीस आपको पेमेंट करनी पड़ती है टीसी सर्टिफिकेट को पाने के लिए, जिसका आपको एग्जाम भी देना होता है। अब ये अलग टॉपिक हो जाएगा, इसका वीडियो मैंने पहले ही बना रखा कि कैसे आपको टीसी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना है। बैंक बीसी सर्टिफिकेट भी यहाँ पर ज़रूरी होता है, ये आप फ्री में ही पा सकते हो। बहुत सारी मोबाइल एप्लीकेशन है जो कि अगर आप उनके साथ में आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में काम करते हो तो फ्री में ही आपको वहाँ पर जो बी बैंक बीसी सर्टिफिकेट है वो मिल जाता है। इसकी CSC की भी वेबसाइट है, उसका भी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप अप्लाई कर सकते हो। पेज में नीचे की तरफ आना है, टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक करना है और गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पेज में सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो टीसी सर्टिफिकेट नंबर है वो दर्ज करना होगा। देन आप सभी को बैंक बीसी जो सर्टिफिकेट जैसे शुरुआत में बताया था बीसीबीएफ यहाँ पर मेंशन किया गया, वो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर दर्ज करना है। हालांकि इस पर इंपॉर्टेंट का टिक नहीं लगा है, तो अगर आप ये नहीं बनाते हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। अब जैसे हमने वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि टीसी सर्टिफिकेट जिस भी नेम से हमने बनाया हुआ है उसकी जो डिटेल्स हैं ये फेच होकर के आ चुकी हैं। तो आपको अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर दर्ज करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके फ़ोन पर एक वेरिफिकेशन के लिए ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको दर्ज करना होगा।
और वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको एडिशनल डिटेल के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को सबसे पहले तो अपना जो 12 डिजिट का आधार नंबर है वो यहाँ पर दर्ज करना है और वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब हमें यहाँ पर अपने फादर का जो नेम है वो यहाँ पर मैनुअली इंटर करना होगा। इसी के साथ में मदर का जो नेम है वो यहाँ पर हम दर्ज करेंगे। जो भी मैरिटल स्टेटस है, आप शादीशुदा हो, अनमैरिड हो, सेलेक्ट करना है। आप सभी को अपना जो स्टेट है वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट का जो नेम है उसको यहाँ पर चूज करना है। यहाँ पर अपना जो कंप्लीट एड्रेस है वो दर्ज करना है। देन आपको पेज में नीचे की तरफ आना है। अब अगला सेक्शन मिलता है कियोस्क डिटेल का, जहां पर आप सभी को अपना जो CSC सेंटर है वो यहाँ पर उसकी जो डिटेल्स हैं वो दर्ज करना है। कियोस्क नेम के सेक्शन में अगर आपका जो बिजनेस है वो पहले से ही चल रहा है, जिस भी नेम से चल रहा है, तो वो जो नेम है वो आप CSC सेंटर के अंदर दर्ज कर सकते हो। इसी के साथ में अगर आपका कोई भी शॉप ऑफिस नहीं है, आप घर पे ही काम करते हो, तो अगर आप अपने नेम से CSC id लेना चाहते हो तो यहाँ पर अपना नाम ही आप दर्ज कर सकते हो। देन आप सभी को कियोस्क ऑनरशिप के सेक्शन में आना है। आपका जो CSC सेंटर है जिस भी प्रेमिसेस में है वो आपका खुद का है या फिर रेंट पे आपने ले रखा है, आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना है। आप शहरी क्षेत्र से हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र से हो, चूज करना है। देन आप सभी को अपनी जो स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, कुछ इस तरीके से सिलेक्शन करना है। इसके बाद में यहाँ पर अपनी तहसील और विलेज का जो नेम है यहाँ पर कुछ इस तरीके से चूज करना है। और इसके बाद में आप सभी को CSC सेंटर जिस भी जगह पर लोकेटेड है उसका complete address with pin code यहाँ पर आपको फिल करना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से पहला जो स्टेप है वो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमारे सामने सेकंड जो सेक्शन आता है वो हो, आता है ईमेल और पैन को वेरीफाई करने का। तो हमने यहाँ पर अपनी जो जीमेल आईडी है वो यहाँ पर दर्ज कर दी है और सेंड ओटीपी की टैब पे हमने क्लिक किया है। मैंने यहाँ पर ये ओटीपी दर्ज कर दिया है, मुझे ओटीपी रिसीव हो चुका है। इस तरीके से ईमेल भी वेरीफाई हो चुकी है। आपको यहाँ पर अपना जो पैन नंबर है कुछ इस तरीके से कैपिटल लेटर्स में दर्ज करना है और वैलिडेट की टैब पे क्लिक करना है। मेरा जो नेम है यहाँ पर आप देखोगे कि ऑटोमेटिक फेच होकर के आ चुका है। यहाँ पर हमारा जो नेम है पूरी तरीके से मैच कर रहा है। तो आप सभी को यहाँ पर आई हेयर बाय के ऑप्शन पे क्लिक करना है और देन आप सभी को नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि यहाँ पर ऑथेंटिकेशन डिटेल भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर अपना जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर जोड़ना है। तो सबसे पहले तो अपने बैंक का जो आईएफएसओ कोड है वो यहाँ पर दर्ज करना है और वैलिडेट की टैब पे जैसे आप देखोगे कि मैंने क्लिक किया है, यहाँ पर सक्सेसफुली ब्रांच हमने सिलेक्शन कर लिया है। आपका जो अकाउंट है वो किस टाइप का है, जैसे कि आपका अकाउंट सेविंग का है, करंट है, आपको सिलेक्शन करना है और देन अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है कुछ इस तरीके से यहाँ पर फिल करना है। तो यहाँ पर आप जिसको भी नॉमिनी रखना चाहते हो अपनी फैमिली मेंबर का नेम यहाँ पर आपको दर्ज करना है। उनसे जो भी रिलेशन है, कई सारे रिलेशन की कैटेगरी दिखाई गई है, चूज करना है और कुछ इस तरीके से उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है सिलेक्शन करना है। देन आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। हमारे सामने अगला सेक्शन आता है डॉक्यूमेंट्स का। अब यहाँ पर ये जो डॉक्यूमेंट है अपलोड करने के लिए सबसे पहले तो अपना जो ईपिक नंबर है यानी कि अपना वोटर आईडी कार्ड नंबर यहाँ पर आपको दर्ज करना है कैपिटल लेटर्स में, जो भी आपने पहले से डॉक्यूमेंट स्कैन करके रखे हैं यहाँ पर आपको अपलोड करना है। तो ब्राउज के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और आधार को कुछ इस तरीके से हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो आधार है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। जैसे जैसे आप डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे तो यहाँ पर अपलोड पेंडिंग वाले के सेक्शन से ये सारे डॉक्यूमेंट हटते चले जाएंगे। आप सभी के सामने जो दूसरा डॉक्यूमेंट होगा जो अपलोड करना पेंडिंग होगा यहाँ पर होने लगेगा। इसी के साथ में एप्लीकेंट का जो फोटो है वो यहाँ पर आपको चूज करना है। बैंक डिटेल जिसके अंदर आप अपनी कैंसिल चेक या फिर पासबुक यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। इसी तरीके से आपको जितने भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट दिखाए गए हैं तो सारे ही डॉक्यूमेंट जैसे मैंने यहाँ पर सिलेक्शन किए हैं कुछ इस तरीके से आपको सिलेक्शन कर लेना है। आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है सिलेक्शन करना है और इसके बाद में आप सभी को एजुकेशन का जो भी डॉक्यूमेंट है आपके पास में वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना है। आपको पेज में नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आप देखोगे कि सारे ही डॉक्यूमेंट हमारे अपलोड हो चुके हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपने गलत सेलेक्ट कर दिया तो क्रॉस का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, उसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो। बाकी सारी चीज़ें सही हैं तो आपको आई हेयर बाय डिक्लेरेशन के सेक्शन में इस ऑप्शन पे टिक करना है और आप सभी को नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि यहाँ पर हमारा जो CSC का रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। हमारे सामने जो एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर है वो यहाँ पर जनरेट होकर के आ चुका है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ये जो रेफरेंस नंबर जनरेट होकर के आया है सबसे पहले तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास में रख लेना है। आप ये नंबर नोट कर सकते हो। उससे पहले आप सभी को केवाईसी करना जरूरी होगा, तभी आपकी जो csc id है वो एक्टिवेट होगी। तो इसको करने के लिए आप सभी के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन लाई गई है जो कि आप सभी को मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है। CSC app play store पे अगर आप सर्च करोगे तो आप सभी को मिल जाएगी। इसके थ्रू आप सभी को अपना जो CSC center है वो उसकी जो जियो टैगिंग है वो करनी होगी, आपको ऑथेंटिकेशन करना होगा। तो सबसे पहले तो ये जो एप्लीकेशन है आपको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करके फर्स्ट टाइम आप ओपन करोगे तो जैसे आप सभी से पूछा जाएगा कि आप पहली बार आ रहे हो तो साइन अप के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर इस एप्लीकेशन के अंदर ऑथेंटिकेशन करने के लिए जैसे कि बताया गया है कि आप सभी को अपना जो एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर है वो दर्ज करना होगा, अपनी ईमेल आईडी दर्ज करना होगा। इसी के साथ में आप सभी को कैमरे के माध्यम से एक वीडियो रिकॉर्ड करनी होगी जिसका जियो टैगिंग कोड जो है जनरेट होगा कियोस्क सेंटर जहां पर भी लोकेटेड है, ये काम आपको उसी जगह पर करना होगा। ध्यान रखना है कि लोकेशन ऑन रखनी है जब ये काम आप कर रहे हो। तो यहाँ पर हमने प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक किया है और इसके बाद में एप्लीकेशन का जो रेफरेंस नंबर है जो हमें मिला है वो यहाँ पर हम दर्ज करेंगे। सिक्योरिटी कोड के सेक्शन में वो सिक्योरिटी कोड यहाँ पर दर्ज करना है जो कि CSC की तरफ से आपको प्रोवाइड किया गया है। और इसके बाद में अपना जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। प्रोसीड टू कैप्चर वीडियो इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। कियोस्क की केवाईसी करने का जो पेज है वो आ चुका है, जहां पर बताया गया है कि आपको अपना जो पैन नंबर है वो आपको ए फोर सीट पर लिखना है। इसी के साथ में अपना जो रेफरेंस नंबर आपको मिला है वो लिखने के बाद में उसको आपको होल्ड करना है। इसी के साथ में यहाँ पर बताया गया है कि आप सभी को कियोस्क अपना जो है, जो सेंटर है उसके साथ में ये जो वीडियो है वो रिकॉर्ड करना है, जिसमें कि ध्यान रखना है कि पीछे CSC का जो बैनर है या फिर स्टैंडी है वो लगा होना चाहिए। और ये आप सभी को ये जो वीडियो रिकॉर्ड करोगे उस समय अपना जो नेम है वो बोलना है, अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको बोलना होगा। तो क्लिक here के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए बोला जाएगा। ध्यान रखना है किसी भी परमिशन को आपको डिनाई नहीं करना है, सारी परमिशन में आपको अलाउ अलाउ कुछ इस तरीके से क्लिक कर देना है। तो जैसे हमने परमिशन अलाउ किया है कुछ इस तरीके से आप देखोगे कि कैमरा जो है ओपन हो जाएगा, जहां पर आप सभी को जो पेपर पे आपने अपना जो पैन नंबर है, रेफरेंस नंबर है मेंशन किया है वो यहाँ पर आपको लिखना है। इसी के साथ में आप सभी को यहाँ पर शो करना है वो रेफरेंस नंबर, और आप सभी को ध्यान रखना है कि आपका जो फेस है वो ऊपर होना चाहिए, कुछ कैमरे से दूरी आपको बना के रखनी है और आपको अपना नेम बोलना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर बोलना है। जैसे आप स्पीक करोगे तो ऑटोमेटिक सात सेकंड ये जो वीडियो है रिकॉर्ड होगा, उसके बाद में ये जो रिकॉर्डिंग है कट हो जाएगी और आपका जो वीडियो है यहाँ पर प्रीव्यू देखने के लिए आपको मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छे तरीके से रिकॉर्ड नहीं हुआ है तो रिटेक का ऑप्शन मिलता है जिस पर आप क्लिक करके रिटेक कर सकते हो। बाकी यहाँ पर सारी चीज़ें सही लगती हैं तो प्रोसीड टू रिव्यू के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आप सभी के सामने डिक्लेरेशन का पेज आएगा, आपको एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आप सभी का जो वीडियो है वो सबमिट हो जाएगा। CSC की जो टीम है जब आपकी csc id को वेरीफाई करेगी तो जियो टैगिंग के जरिए आपने जो वीडियो रिकॉर्ड किया है इसको भी वेरीफाई किया जाएगा, तभी आपकी जो csc id है वो एक्टिवेट की जाएगी। एक बार CSC एक्टिवेशन होने के बाद में आप सभी के मेल पर और आप सभी को फ़ोन पर एसएमएस के माध्यम से आपकी जो csc id है वो जनरेट होने के बाद में आपको मिल जाती है। तो इस तरीके से आप सभी लोग एक नई csc id के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए जो वेरिफिकेशन है करने के बाद में आपके csc id को अप्रूवल करने की जो रिक्वेस्ट है वो दर्ज हो जाती है। अब आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के जरिए ये जो रिक्वेस्ट है इसको अप्रूव किया जाता है, जिसमें कि आपको फिजिकल अपने जो डॉक्यूमेंट है वो भी उनके पास में सबमिट करने की ज़रूरत होती है, जिसमें कि जो भी स्लिप आपकी निकली है, इसी के साथ में आपने जो भी दस्तावेज अपलोड किए जैसे कि आधार कार्ड, बैंक पासबुक, ये सारी चीज़ें आपको अटैच करना है और ये डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना है अपने डिस्ट्रिक्ट में जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर CSC के थ्रू नियुक्त किए गए हैं। उनकी डिटेल अगर आपको जाननी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको एक लिंक दिया जिस पे आप क्लिक करोगे तो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की जो कॉन्टैक्ट डिटेल है आप अपने डिस्ट्रिक्ट की निकाल सकते हो, उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, अपनी csc id को अप्रूव करने के लिए उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो। बाकी आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। और हाँ, अगर आप csc id के जरिए किस तरीके से कौन-कौन सी सर्विसेज आप एक्सेस कर सकते हो उनके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो कमेंट में लिख करके बताना, मैं इस पर भी एक वीडियो ज़रूर बना दूंगा। और बाकी आप ये वीडियो किस स्टेट से देख रहे हो मुझे कमेंट में लिख करके बताना। हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।